shani pradosh vrat के दिन पूजा के बाद जरूर पढ़े ये कथा, नहीं तो अधूरा रह जाएगा व्रत। सनातन धर्म में कोई भी व्रत करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि पूजा के बाद व्रत कथा अवश्य पढ़ी या सुनी जाए, क्योंकि बिना कथा व्रत पूरा नहीं माना जाता। पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह की त्रयोदशी तिथि प्रदोष व्रत रखा जाता है। इस व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व माना गया है, क्योंकि सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है और प्रदोष व्रत के दिन भी भोलेनाथ का पूजन किया जाता है। यदि प्रदोष व्रत सोमवार के दिन पड़े तो उसे सोम प्रदोष व्रत, मंगलवार के दिन मंगल प्रदोष व्रत, बुधवार को बुध प्रदोष व्रत, गुरुवार को गुरु प्रदोष व्रत और शुक्रवार को पड़े तो इसे शुक्र प्रदोष व्रत कहा जाता है। सुहागिन महिलाओं के लिए प्रदोष व्रत का खास महत्व माना गया है और इस दिन महिलाएं अखंड सौभाग्य की कामना से व्रत रखती है। यह भी कहा जाता है प्रदोष व्रत रखने से निसंतान दंपति की संतान प्राप्ति की कामना भी पूरी होती है। अगर आप भी शनि प्रदोष व्रत रख रहे हैं तो पूजा के बाद यह व्रत कथा अवश्य पढ़े। shani pradosh vrat katha. प्राचीन समय में एक ब्राह्मणी रहती थी जो पति की मृत्यु के बाद अपना पालन पोषण भिक्षा मांगकर करती थी। एक दिन जब वह भिक्षा मांगकर लौट रही थी तो उसे रास्ते में दो बालक दिखे, जिन्हें वह अपने घर ले आई। जब वे दोनों बालक बड़े हो गए तो ब्राह्मणी दोनों बालक को लेकर ऋषि शांडिल्य के आश्रम चली गई, जहां ऋषि शांडिल्य ने अपने तपोबल से बालकों के बारे में पता कर कहा है देवी, ये दोनों बालक विदर्भ राज के राजकुमार हैं। गंधर्व नरेश के आक्रमण से इनके पिता का राजपाट छीन गया है। ब्राह्मणी और राजकुमारों ने विधि विधान से प्रदोष व्रत किया। फिर एक दिन बड़े राजकुमार की मुलाकात अंशुमती से हुई। दोनों एक दूसरे को चाहने लगे। तब अंशुमती के पिता ने राजकुमार की सहमति से दोनों की शादी कर दी। फिर दोनों राजकुमार ने गंधर्व पर हमला किया और उनकी जीत हुई। बता दें कि इस युद्ध में अंशुमती के पिता ने राजकुमारों की मदद की थी। दोनों राजकुमारों को अपना सिंहासन वापस मिल गया और गरीब ब्राह्मणी को भी एक खास स्थान दिया गया, जिससे उनके सारे दुख खत्म हो गए। राजपाट वापस मिलने का कारण प्रदोष व्रत था, जिससे उन्हें संपत्ति मिली और जीवन में खुशहाली आई।